देखिए जैसे कि आप सभी जानते ही है कि बिहार में पंचायत अस्तर पे लेखापाल सर आईटी सायक और डेटा इंट्री अप्रेटर के पदर पे भरती होने वाली है तो मैंने वीडियो बना कर कई बार इसके बारे में अब्रेट दिया हुआ है तो अभी जो एक बहुत बड़ी अप्रेट आई हुई है जिसके माधियम से कही न कहीं आपको पता चलेगा कि भरती की अप्रेट क्या है तो अभी भरती पर करिया शुरू नहीं हुआ है पहले ही हम किलियर कर देना चाहेंगे क्योंकि आप मेंसे काफी सार लोग गलसलत कमेंट करना लगते हैं कि आप ऐसे करते हैं वैसे करते हैं देखिये वीडियो के माधियम से आपको जोई अपडेट दिया जा रहा है कि अभी जोई क्या सुचना है क्योंकि आप मेंसे काफी सार लोग ऐसे हैं जो कि इसके बारे में हमेसा जानना चाहते हैं कहीं न कहीं अपडेट आपको देना जरूरी है कि अभी अपडेट के आए क्योंकि हम लोग जो वीडियो बनाये हुए है न तो इसके बारे में आपको सुचना देना कहीं न कहीं जरूरी है क्योंकि आप मेंसे काफी सर लोग का कमेंट ये रहता है न कि हम लोग आप लोग जो कुछ update है उसके भी बारे में विस्तार से समझाएंगे तो प्लीस वीडियो सुरू से अन तक लिए कजोड़ देखिएगा वीडियो थोड़ा से अच्छा लगे तो प्लीस वीडियो को लाइक करिएगा और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी के लिए एक बहुत ज़रूरी सुचना है क्योंकि हमने जो है एक नया चनल क्रियेट कर दिया हुआ है जिस पर जो भी सरकारी जोना का वीडियो है ना और मोस्ट वहीं पर जा रहा है तो उसको अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किये हैं नीचे लिंक पर क्लिक करके जाकर सब्सक्राइब कर लिजे क्योंकि अल्मोच इतने भी सरकारी जोना की भरती होगी वहाँ पर आपको देखने को मिलेगी और जितने वेकेंसिस की वीडियो होगी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी तो धीरे धीरे सारा वीडियो जो वहीं पर जाने वाला है तो प्लीज एक पर जाकर उसको सब्सक्राइब जरूर कर लें तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं कि परती चार पंचायद पर एक ही दर से कूल दो हजार चानवर जो लेखापाल सवायटी सायक है वो जो पहले से सवक्रीत हैं अब यहाँ पर बोला गया है कि पद के अस्थान पर परतेग पंचायद समीती के लिए एक एक और तथा परतेग जीला परसद के लिए दो दो पर पर सकते हैं तो इसमें थोरा सा आएंगे तो बहुत सरे से बाते हैं जो बताई गए हैं चाहें तो पर सकते हैं इसका लिंक नीचे उपलब करवा देंगे जहां से आप इसको पर सकते हैं कि इनका जो सेलरी वगरा है और पदो की जो संखिया इसमें मेंसन कर दिया गया था क्योंकि पद जब सबकृत होता है न तो उसमें मेंसन कर दिया था है कि इनको जो ही कितना सेलरी मतलब बार्शी देना होगा ठीक है तो यहां पर देख सकते हैं कि इसमें पद का जो है मेंसन क किया गया था कि लेखा पाल सह आईटी सहायक जो कि परतेग ग्राम पंचायत का अस्तर पे एक एक काम करेंगे हर एक पंचायत में तो पांच एर नौस एक्सट पदोपी इनका भरती होगी बीस एरपय जो ही इनको सिलरी मिलेगी ठीक है और बाकि इनका बार्ची कितना सद के लिए भी दो दो पदो पे भरती होगा जो कि चिहतर पदो पे भरती होगा इनको भी 50 il पहीं सेलरी यहां पर देखने को मिलेगा तो इस तरह से जो ही इनका सवकृति दी सवकृति मिलने के बाद क्या हुआ कि इसमें एक देख सकते हैं कि सब्द जोड़ा गया ना कि सबिंदा अधारी तो सबिंदा अधारी जो है गौर्मेंट के द्वारा भरती नहीं निकाली जाती है इसके लिए किसी ना किसी आउट्सोर्सिंग कंपणी का जो है साहता लिया आ जिसमें काफी सरे कंपणी ने भाग लिया काफी सरे जो आउट्सोर्सिंग कंपणी है जनसी है अपना फॉर्म को फिल किया लेकिन बहुत सर ऐसे कंपणी है जो की फॉर्म फिल नहीं कर पाई तो फिर से क्या किया गया है कि इनको जो है स्टेंड कर दिया गया कि अब जो है Beltron बेगर अगरा हो गया यह सब जो है outsourcing company है ठीक है मतलब की contact basis पर आपको job देती है outsourcing company है एक private company है जिसके माधियम से बिहार के सरकार से tie up करके और आपको job यहाँ पर plop करवाती है तो इसके लिए क्या होता है ना कि सबसे पहले जो भी बिभाग होता है जिसमें भरती करानी हो यानि की बोली के मादिम से इनका Tender लगता है जो भी कमपनी जदा बोली लगाती है इतना में मतलब काम कर देंगे या फिर इतना में हम अपने तो इनका जो है 16-24 तक टेंडर के लिए form फिल किया गया है अब यहाँ पर देखिए इसका date बढ़ा है कि नहीं बढ़ा है इसको लेकर मेरे पास कोई official सुचना नहीं है लेकिन जो recent का सुचना है मैं निकाला हुआ हूँ जिसमें पताया गया है कि 16-24 तक जो हिन लोग का form फिल नहीं साब से भरती परिक्रिय कराएगी अब इस टेंडर के नोटिस में देखेंगे न तो इसमें सभी जनकारी उल्मोष्ट मेंसन करके बता दिया गया था कि कौन से पदों पर कितना भरती होगी qualification क्या रहेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं कि सिलेल भाई करके बता दिया हुआ है मतलब bachelor of commerce कर लिया हुआ है या फिर आपने income कर लिया हुआ है दोने में कोई यह किया है तो form को भर सकते हैं कोई दिकत नहीं है या फिर आप CA Как윤 कि यह हुए तो भी आप फॉर्म को भार सकते हैं मतलब कि तीन क्योंव को फुपल करना को फुल५िल करेंगे और सकते हैं और यह भी बात बोला गया है कि जो लोग CA इंटर किये हुए है ना उनको preference मिलेगा निकि उनका जो पहले होगा पर्थिमिक्ता उनको दी जाएगी तो ये बात बोला गया है तो आप form को भर सकते हैं और salary मैंने पता ही दिया कि 20 एरपे salary यहाँ पे जब इसका सवकृति दिया गया था तो उसमें बोला गया रखेंगे न तो सहाइक data interruptor का भी post रखा गया है जिसके लिए बोला गया है कि 329 पदों पर भरती होगा तो इसमें बोला गया है कि 10 प्लस 2 यानिके अपने intermediate पास कर लिया हुआ है 37 साथ आपके पास DCA, EDCA का certificate है और आपका जो type in speed है 25 वर्ड हिंदी और 30 वर्ड इंगलिस में आपका type in speed है तो आप form को भर सकते हैं ठीक है जो कि tender वाल नोटिस में जनकाड़ी दिया गया है तो इसी के भिहाब पे जो भी company अपना tender लेगी ठीक है उस company के दुवारा जो है भरती निकाली जाएगी और यही qualification और यही जो है salary यहाँ पे दी जाएगी क्योंकि इसका जो है सवकृती दे दिया गया है कि इतना हीनको salary मि हो सकता है कि Beltron को मिल जाए हो सकता है कि बहुत सरे बिहार में अलग अलग प्रकार की outsourcing company है किसी को भी मिल जाता है तो आपने हिसाब से भरती निकालेगा भरती निकालेगा तो यहाँ पी इसका सुचना जरूर जारी किया जाएगा ठीक है आमने पंचायती राज department का जो official portal ह यहाँ पर देखने को मिल जाएगा इसको आप open करेंगे तो latest news में ही आपको भरती की जनकारी मिल जाएगी या फिर यहाँ पर देख सकते हैं कि जो भी circular होता है इसमें आ सकता है notice board में आ सकता है ठीक है तो यहां से जो ही जनकारी आपको देखने को मिल जाएगा तो अभी update यही है ना कि अभी जो ही tender का form recently यहां पे close किया गया हो सकता है कि date बढ़ा होगा जो कि अभी notice आया नहीं है जाना से हम notice to net.com का जो website है यहां पर upload करवा दिया है यहां पर आने के बाद आप देखेंगे आपको बिहार लेखापाल आईटी साहय का एक वेकेंसी का link मिलेगा जिस पर click करेंगे तो इसमें almost जनकारी दिया हुए चाहें तो पढ़ सकते हैं और बाकी नीचे आएंगे तो यहां पर पेपर के बामाद जनकारी दी गए जैसे कि आप सभी जान ही रहे हैं तो यहां पर देख सकते हैं कि official notice के सामने आपको उगला मिल जाएगा औ outsourcing company का hiring हो जाएगा और जो भी outsourcing company जीमा ले लेगी उसके माधिम से भरती निकल के आएगी तो आपको हम बता देंगे किस तरह से भरती होगी तो फिलाल यही अपडेट है भरती अभी शुरू नहीं की गई इन बातों को ध्यान रखेंगे भरती अब comment में है तो हो सकता है कि बहुत ही जल एजन्सी का चैन हो जाएगा और एजन्सी के माधिम से भरती निकाल दी जाएगी तो हम आपको अपडेट देंगे तो बस आज किस वीडियो में इतना ही वीडियो थोड़ा सब अच्छा लगा है तो वीडियो के ज़रूर लाइक करें और आपके मन में किसी प